बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel house of tech में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि बियर, whiskey और wine में क्या अंतर होता है और इन तीनों के अंदर कितने प्रतिशत अल्कोहल पाया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं, आज की जनरेशन के लिए बियर पीना एक ट्रेंड सा बन गया है। सभी पीने योग्य पदार्थों में पानी और चाय के बाद बियर तीसरा पीने वाला पदार्थ बन गया है। बियर का निर्माण एक विशेष प्रकार की प्रक्रिया, जिसे हम फर्मेंटेशन या किण्वन के नाम से जानते हैं, के द्वारा किया जाता है। बियर को बनाने के लिए जौ का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा बियर बनाने के लिए गेहूं, मक्का और चावल का भी इस्तेमाल व्यापक रूप से किया जाता है। बात की जाए इसमें अल्कोहल प्रतिशत की, तो बियर में सामान्यतः तीन से छः प्रतिशत तक के अल्कोहल की मात्रा पाई जाती है। वहीं दूसरी ओर wine का निर्माण अंगूरों द्वारा होता है। अंगूरों को लंबे समय तक फर्मेंटेड करके किया जाता है। खमीर यानी ईस्ट अंगूर में उपस्थित शर्करा को फर्मेंटेड करके इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित कर देते हैं, जिससे wine का निर्माण होता है। अंगूर के अलावा wine बनाने में शहतूत, अनार, आलू, सेब, नाशपाती तथा आलू बुखारा इत्यादि फलों का प्रयोग भी किया जाता है। wine मुख्यतः तीन प्रकार में उपलब्ध होती है, red wine, white wine तथा pink wine. wine में सामान्यतः अल्कोहल प्रतिशत आठ से दस प्रतिशत पाया जाता है। वहीं whiskey माल्ट अनाज से फर्मेंटेड पर आश्रित मादक पदार्थ होता है। whiskey बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के अनाजों का प्रयोग किया जाता है, जैसे जौ, राई, माल्ट राई, मक्का तथा गेहूं इत्यादि। whiskey को सामान्यतः लकड़ी के पुराने ड्रमों में भरकर रखा जाता है, जिससे उसको बेहतर टेस्ट दिया जा सके। यह ड्रम ओक के बने होते हैं। मार्केट में उपलब्ध whiskey में सामान्यतः अल्कोहल का प्रतिशत पैंतीस से पैंतालीस प्रतिशत तक हो सकता है। सामान्य तौर पर किसी व्यक्ति को एक घंटे में तीस एम एल से ज़्यादा शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, अब आप जान गए होंगे कि आखिर बियर, wine और whiskey में क्या अंतर होता है। इसी प्रकार की तकनीकी और विज्ञान पर आधारित वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.